अभी तक हमने देखे कि सब लोग स्टेडियम पहुंच गए थे एंड विजिलेंटा का इंतजार कर रहे थे। मिस चॉय भीड़ में उसे ढूंढ रही थी, तभी सामने से जियोंग आता है जो मिस चॉय को देखता रहता है। तो मिस चॉय समझ जाती है कि यही विजिलेंटा है। तो सेओडोल उसके पीछे भागता है मारने। जियोंग पीछे से मिस चॉय का हाथ पकड़ के स्टेडियम से बाहर लेके निकलता है। मिस्टर बैंग ये देख लेता है और उसके पीछे जाता है एंड उसको चेयरमैन किम देख लेता है और उसके पीछे जाता है। तभी कैंग आता है तो चेयरमैन किम बोलता है कि तू कौन है? वो बोलता है कि मैं डेविल जो तुझे पकड़ने आया हूँ। फिर वो उसके आदमियों से लड़ते हुए भागता है। सिंपली वो सारे लोगों को एक जगह इकट्ठा करना चाहता था। फिर एक फ्लैशबैक दिखाता है जहां कैंग बोला था कि मतलब मैं और तुम मिलके सारे लोग को ठिकाने लगाएंगे, मजा आएगा फिर तो। जियोंग बोलता है जब लड़ाई शुरू होगी तो चॉयन और प्रेसिडेंट इयोम भी आएगा क्योंकि मिस चॉय लाइव स्ट्रीम करेगी। फिर इधर दिखाता है कि जियोंग और मिस चॉय सीडोल से भाग के गाड़ी के पीछे छुप जाते हैं। फिर जियोंग मिस चॉय को कैमरा दे के बोलता है कि लाइव स्ट्रीम करिए, वही तरीका है ये लोग को पकड़ने का। फिर सेडोल को अपने पीछे भगवा के बस के ऊपर से लड़ता है। फिर मिस्टर बैंग आके जियोंग को जख्मी कर देता है। फिर वो लोग सबसे लड़ता है और मिस चॉय शूट करके लाइव जाती है और बोलती है कि ब्रेकिंग न्यूज़, विजिलेंटा ने अभी क्रिप्टो वॉलेट लिया था, आज वो वही हिटमैन से लड़ रहा है जो एक पुलिस वाले को मारा था। चोयन ये न्यूज़ देखता है और रेडी होके निकलता है और साथ में वो दोनों गुंडे भी उसके साथ आते हैं। इधर ये लोग लड़ते रहते हैं, तभी पीछे से कैंग चेयरमैन किम के लोगों को लेके आता है। मिस्टर बैंग बोलता है वाओ एक और विजिलेंटा। वो बोलता है हाँ और, और भी होंगे। मिस चॉय सब रिकॉर्ड करती है। कैंग जियोंग के पास पहुंचता है, तब चेयरमैन किम अपने आदमियों को ऑर्डर देता है कि सबको खत्म कर दो। फिर एक असली फाइट शुरू हो जाती है सबके बीच में। मिस चॉय बोलती है देख रहे हो आप सब, चेयरमैन किम और सिविल फ्यूचर के लोग विजिलेंटा को मार रहे हैं। अभी ये लोग बिना कोई कानून के लड़ रहे हैं। वहाँ प्रेसिडेंट इयोम चीफ के साथ डिनर करता रहता है। चीफ उसके काम से खुश होकर उसे सपोर्ट करने वाले थे। तभी चीफ का एक आदमी आके बोलता है कि सर स्टेडियम में चेयरमैन किम और विजिलेंटा लड़ रहे हैं एंड मिस चॉय लाइव दिखा रही है न्यूज़। ये सुन के चीफ शॉक हो जाता है और भड़क के प्रेसिडेंट को बोलता है कि तुमने मिस चॉय को ठिकाने नहीं लगाया अभी तक, अभी के अभी जाओ यहाँ से और ठिकाने लगाओ, जल्दी जाओ। प्रेसिडेंट वहां से स्टेडियम के लिए निकलता है। उधर जी योंग कंटिन्यू सबसे लड़ता है। मिस्टर बैंग भी चेयरमैन किम के आदमियों से लड़ता है। जब जी योंग बहुत ज्यादा घायल होकर थक जाता है, लड़ नहीं पाता है, तो मिस चॉय ध्यान भटकाने के लिए बाहर निकल के चिल्लाती कि पागल कहीं के, तुम्हें क्या लगता है विजिलेंटा के पास तुम्हारा क्रिप्टो वॉलेट है, तो अगर वो मर जाएगा तो कैसे ढूंढ पाओगे, और कैमरा भी दिखाती है। तो चेयरमैन किम अपने आदमियों को बोलता है कि ऐसे क्या देख रहे हो, जाओ पकड़ो उसे। मिस चॉय भागती है, फिर जी योंग उसको बचा के बस में भेजता है, बट तब भी वहां पर सब लोग आ जाते हैं, उनसे लड़ता ही रहता है। मिस चॉय सब कुछ रिकॉर्ड करती रहती है। बाहर कैंग सिदोल से लड़ता है और ये गुंडे सिदोल को मारते हैं। तभी चॉयन अपनी कार लेके एंट्री मारता है के साथ सिदोल को ठोक देता है। चॉयन बाहर निकल के बोलता है कि मैं पुलिस से हूँ, अपने सारे हथियार फेंक दो, अगर मेरी बात सुनोगे तो मैं तुम सबको इंसान जैसे ट्रीट करूंगा।
मिस्टर बैंग अपने आदमियों को देख के बोलता है कि तुम उधर क्या कर रहे हो, जाओ पकड़ो चॉयन को। बट वो लोग को पता है कि चॉयन कैसा है, इसलिए वो लोग बाजी नहीं पलटते। पुलिस की बात सुन के भी चेयरमैन किम सबको बोलता है कि क्या कर रहे हो, मार दो सभी को, मार दो। फिर उसके आदमी लोग वापस मारपीट करना शुरू कर देते हैं। चेयरमैन किम बस में घुस के जियोंग को पंच मारता है और उसे चाकू से मारने जाता है। तभी पीछे से कैंग आके उसे रोकता है तो चेयरमैन किम फिर उसे ही चाकू से मारता है। ये देख के जियोंग शॉक हो जाता है और उसको एक लात मार के देखता है कि वो कैंग नहीं है बल्कि सियोन है। वो उसका खून रोकते हुए पूछता है कि तुम क्या कर रहे हो यहाँ, क्यों आए हो तुम? वो पूछता है तुम्हारा क्या, तुम क्या कर रहे हो इधर? तभी वहाँ तीन चार पुलिस की गाड़ी पहुंचती है। जियोंग मिस चॉय को बोलता है कि प्लीज सियोन को हॉस्पिटल ले जाइए। सियोन जियोंग को बोलता है कि मुझे यकीन है कि तुम जो भी करोगे वो सही करोगे। तभी पीछे से चेयरमैन किम भागता है, उसके पीछे मिस्टर बैंग भागता है। फिर जियोंग मिस चॉय को सियोन के भरोसे रख के उसके पीछे जाता है। उसे जाते हुए चोयन देख लेता है। वहाँ चेयरमैन किम जान बचा के भागता है, उसके पीछे मिस्टर बैंग भागता है, उसके पीछे जियोंग और कैंग भागते हैं एंड वो लोग के पीछे चेयरमैन किम के लोग भागते हैं। आगे जाके कैंग जियोंग को भेज के वो सब आदमियों से लड़ता है, वो लोग को रोक के। यहाँ चेयरमैन किम और मिस्टर बैंग लड़ते हैं, पीछे से जियोंग आके वो लोग से लड़ता है। जियोंग बोलता है कि आज हम सब यही मरेंगे, कोई बच के बाहर नहीं जाएगा। मिस्टर बैंग बोलता है ऐसे बोल रहे हो जैसे तुम कोई हीरो हो। तभी पीछे से चॉयन आके बोलता है नाटक करना बंद करो क्रिमिनल लोगों, जैसे तुम्हारा कोई दुख भरी कहानी हो, तुम सब अरेस्ट होते हो। तभी मिस्टर बैंग चॉयन से लड़ता है और जियोंग चेयरमैन किम से लड़ता है। दोनों चेयरमैन किम और मिस्टर बैंग घायल हो जाते हैं। तभी फिर वहां के सारे दरवाजे बंद हो जाते और ऊपर से प्रेसिडेंट ताली मारते हुए बोलता है क्या नजारा है, मैंने बोला था इसको ज्यादा नहीं खींचने के लिए, अब तुम सब उस लायक हो ही नहीं कि यहाँ से बाहर जा सको। चेयरमैन किम बोलते हैं सर आप टेंशन मत लो, मैं यहाँ निकलने से पहले सबको मार दूंगा और क्रिप्टो वॉलेट भी ढूंढ लूंगा। प्रेसिडेंट बोलता है कि चुप बैठो और उसको गोली से मार देता है। फिर बोलता है कि मैंने तुम्हें जिंदा रखा जब तुम्हें मार देना चाहिए था, उसकी वजह से आज मुझे यहाँ पहुंचना पड़ा। फिर सब पे रैंडमली बंदूक चलाने लगता है, पर जब उसकी गोली खत्म हो जाती है तब वो वहाँ के पानी के टंकर को खोल देता है, जिससे प्रेशर में पानी निकलता है और देखते देखते पूरा एरिया पानी से भर जाता है। ये लोग सब सांस लेने के लिए ऊपर आते हैं, तभी प्रेसिडेंट गन में गोली लोड करके मारने लगता है। वो लोग गोली से बचने के लिए पानी के अंदर तैरने लगते हैं। अंदर चोयन जियोंग को इशारा करता है और उसकी मदद करता है ऊपर जाने में। जियोंग ऊपर जाके प्रेसिडेंट को मुक्के पे मुक्के मारता है। पीछे से उसे चोयन रोकता है और प्रेसिडेंट को बोलता है कि आप अरेस्ट होते हो नाम के मर्डर के लिए और गैंग के साथ मिलके काम करने के लिए। वो बोलता है क्या बोल रहे हो, ये विजिलेंटा है, इसको अरेस्ट करो। नहीं नहीं इसको मार ही दो, मैं तुमको इनाम दूंगा इसको मारने का। ये सुन के जियोंग माने जाता है तो चोयन उसे रोकता है, समझाता है कि बस करो, हिम्मत से काम लो, तुम्हें कुछ प्रूफ करने की जरूरत नहीं है, ये प्रीपोजिशन ही झूठा है। मिस चॉय रिपोर्ट लिखेगी इस पे तो सारी दुनिया को इसके बारे में पता चल जाएगा। प्रेसिडेंट इयोम नहीं, वॉलकॉक कानून सजा देगा। प्रेसिडेंट बड़बड़ाता रहता है कि नहीं नहीं इस विजिलेंटा को मारो, सुनाई नहीं दे रहा है क्या?
जियोंग फिर मारने जाता है तो चोयन बोलता है, मैं प्रूव करके दिखाऊंगा कि कानून चाहे कैसा भी हो वो वही करता है जो सही होता है। तभी मिस्टर बैंग आता है और बोलता है कि मुझे पैसे देने वाले ही मर जाएंगे तो पैसे किससे लूंगा, हमने जो शुरू की है उसको ख़त्म करना चाहिए ना। फिर वो चाकू जियोंग पे फेंक के उससे लड़ता है। मौके का फ़ायदा उठा के प्रेसिडेंट अपनी गन से तीनों को गोली मारता है एक एक करके। जियोंग हिम्मत करके उसके पास जाता है तो वापस से गोली खाता है। तो चोयन जोर से चिल्लाता है, बट प्रेसिडेंट की गोली ख़त्म हो जाती है। तो चोयन उसे मुक्के पे मुक्के मारता है। पीछे से मिस्टर बैंग जाता है, चोयन को माने तो जियोंग उसे रोक के उसके ही चाकू से उसे मार देता है। सब इतने घायल हो जाते हैं कि सब वहीं पे बेहोश हो जाते हैं। उधर मिस चॉय सियोन को एम्बुलेंस में भेज देती है और सारे गुंडे को पुलिस ले जाती है। फिर दिखाता है कि मिस चॉय से पुलिस लोग कुछ सवाल कर रहे हैं कि तुम बोल, क्या बोल रही हो कि विजिलेंटा पुलिस यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट है सियोन जो क्राइम सीन पे मर गया था। वो बोलती हाँ। वो पूछता तो पहले क्यों नहीं रिपोर्ट की? वो बोलती मुझे खुद ही पहली बार पता चला था। वो बोलता पहली बार क्या तुम उसके साथ मिलकर काम कर रही थी? वो बोलती मैं भी बुरे लोगों को सजा देना चाहती थी एंड ये तो हर कोई चाहता है ना, तुम भी और बाहर के लोग भी, है ना। बाहर चीफ पुलिस वाले से बात करता रहता है। उसको जब मालूम पड़ता है कि मिस जॉय इससे ज़्यादा नहीं जानती तो उसको छोड़ देने की परमिशन दे देता है। पुलिस वाला बोलता है कि अगर मिस जॉय को छोड़ देंगे तो पुलिस सबकी इज्जत खराब हो जाएगी जो उसने प्रेसिडेंट के बारे में लिखी है उस पर। चीफ बोलता है कि मैं सब कुछ संभाल लूंगा। इधर कैंग को होश आता है तो वो खुद को अपने घर में पाता है। उठने के बाद जियोंग को ढूंढता है। फिर वो अपने सिक्योरिटी से पूछता है कैसा रहा सब, ठीक है? वो बोलता है कि मैंने जियोंग को हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया हूँ और सारे सीसीटीवी फुटेज डिलीट कर दिया हूँ, बट कुछ अजीब हुआ है। वो पूछता क्या? तो वो टीवी पे बताता है जहाँ तीसरा दोस्त बोलता रहता है कि सियोन हमेशा एक अच्छा पुलिस ऑफिसर बनना चाहता था जो लोगों की मदद कर सके। अब बात थोड़ी बदल गई है क्योंकि वो जो विजिलेंटा जो है, कैंग समझ जाता है कि ये ज़रूर मिस चॉय ने न्यूज़ बनाई हुई कि सियोन जो मर गया है उसको विजिलेंटा बोल दी ताकि जियोंग अच्छे से जी सके। कैंग बोलता है अच्छा की मिस चॉय ने, अब मैं और जियोंग वापिस से सज़ा दे सकते हैं बुरे लोगों को। उसका सेक्रेटरी बोलता है कि आपको अभी आराम करना चाहिए। वो बोलता है क्यों करूँ जब दुनिया बुरी लोगों से भरी है तो। वो बोलता है कि बहुत मुश्किल से हमने बताया है कि आपका एक्सीडेंट हुआ है, अगर फिर कुछ होगा तो शेयर होल्डर लोग नहीं छोड़ेंगे। वो बोलता है ठीक है मैं थोड़ा दिन आराम करूँगा, प्रॉमिस। उधर जियोंग सियोन की फोटो देखता है, पीछे चोयन और मिस चॉय बात करते हैं, जिधर मिस चॉय पूछती है कि तुम्हें क्या लगता है कि जियोन ये सबको एक्सेप्ट करेगा? अगर काम लीगल है तो अच्छा है और इनलीगल है तो बुरा। अगर मैं सच्चाई सबको बता देती तो क्या ये कानून जियोंग को समझता या फिर उसको भयानक क्रिमिनल मानता जिसमें सियोन बेफालतू मारा गया। मेरे डैडी एक सिविल सर्वेंट थे जो सुसाइड कर लिए थे जब उनका इन्वेस्टिगेशन हो रहा था करप्शन के मामले में।
हालांकि उनको फंसाया गया था, कोई भी रिपोर्टर सच को नहीं बता रहा था, इसलिए मैं एक्साइटेड हो गई थी जब विजिलेंटा आया था तो उसके जरिए मैं दुनिया में बदलाव करना चाहती थी। मुझे लगता है कि हम दोनों में कुछ तो कॉमन है, विजिलेंटा कभी गायब नहीं हो सकता। ये सुन के चोयन चला जाता है। फिर जी योंग बैठा रहता है। तभी न्यूज़ आता है कि मिस चोय ने बताई थी कि प्रेसिडेंट इयोम सिवल के साथ है, बट अभी सामने आया है कि उनने तो क्रिमिनल से आखिरी दम तक का लड़े हैं और उसी दौरान उनकी डेथ हो गई है, इसलिए चीफ उनको प्रमोट कर रही है। ये सुन के जियोंग को बहुत गुस्सा आता है। फिर पुलिस यूनिवर्सिटी का दिखाता है जहाँ सब पुलिस वाले बनने वाले हैं एंड उसकी कसम तीसरा दोस्त पढ़ाता है सबको। सभी लोग कसम लेते हैं बट जियोंग नहीं लेता है, वो कुछ सोचता ही रहता है। उसे वैसे करते प्रोफेसर देख लेते हैं। लास्ट में प्रेसिडेंट को सैल्यूट भी नहीं करते क्योंकि अभी भी दुनिया बुरे लोगों से भरी है और गुनाह करने वाले खत्म नहीं हो रहे। तो क्या जियोंग वापस से अपना काम शुरू करेगा विजिलेंटा वाला, या फिर ईमानदारी के साथ कानून के हिसाब से पुलिस की नौकरी करेगा? आपको क्या लगता है कमेंट में ज़रूर बताएं। और इसी के साथ ड्रामा ख़त्म हो जाता है। सो आपको कैसा लगा ड्रामा एंड क्या आप भी एक्सपेक्ट कर रहे हो सीजन टू का? कमेंट में मुझे बताएं।
चैनल को Subscribe ज़रूर करें एंड बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। अगर ड्रामा अच्छा लग रहा हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.